Hello all, welcome to homemade by Akanksha. आज के इस वीडियो में मैं आपको instant crispy jalebi बनाना सिखाऊंगी। डिस्क्रिप्शन में आपको Ingredients की लिस्ट मिल जाएगी। सबसे पहले हम एक बाउल में आधा कप मैदा लेंगे। मैदा को मैंने पहले ही छान लिया था। अब इसमें मैंने 1 टीस्पून घी डाला है। घी हमारा रूम टेम्परेचर पे है और इन दोनों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसे मिक्स करने के बाद अब हमें इसमें पानी डालना है। हमें पानी इसमें धीरे धीरे करते हुए डालना है ताकि हमारा घोल एकदम से बहुत पतला ना हो जाए। मैंने इसमें करीब 1/4 कप पानी यूज़ किया है। हमारे इस घोल में गुठली नहीं आनी चाहिए, उसके लिए हम धीरे धीरे करते हुए पानी डाल के मिक्स करेंगे तो उससे गुठली नहीं होएंगी। इस घोल को हमें 10 मिनट के लिए ढककर रख देना है साइड में। अब हम अपनी चाशनी बनाएंगे। उसके लिए एक डीप पैन के अंदर मैंने 1 कप चीनी ली है और उसमें 1 कप ही मैंने पानी डाल दिया है। चीनी घुलने तक हमें चाशनी को लगातार चलाते रहना है जिससे कि वह नीचे ना चिपके। अगर आपको मेरी recepies पसंद आती है तो please subscribe my channel and press the bell icon, जिससे कि आप फ्यूचर में मैं जो वीडियो डालूँगी उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। एंड इसे लाइक एंड शेयर करना भी ना भूलें। देखिए, चाशनी में उबाल आने लग गया है और चीनी हमारी अच्छे से इसमें घुल चुकी है। हमें इस चाशनी को बहुत गाढ़ा नहीं करना होता है। अब हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच इलायची का पाउडर, थोड़ी सी केसर और एक चुटकी orange colour. Orange colour optional है, पर इसे डालने से हमारी jalebi का जो कलर है वो बहुत ही अच्छा आता है। इसे हम मिलाते हुए 1-2 मिनट के लिए और पका लेंगे। चाशनी की कंसिस्टेंसी हमारी चिपचिपी होनी चाहिए, इसमें तार वार नहीं बनना चाहिए, वरना चाशनी जो है jalebi के अंदर नहीं जाएगी। चाशनी हमारी तैयार है। अब हम चाहें तो पाइपिंग बैग ले लें या कोई सॉस का जो बॉटल आता है, स्क्वीजी बॉटल, वो ले सकते हैं, या फिर मैंने यहाँ एक नॉर्मल बॉटल ली है और उसके जो ढक्कन है उसमें एक होल कर दिया था। अब इसमें हाफ टी स्पून इनो मिलाएंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इनो इसमें मिल गया है। अब हम इस बैटर को हमारी जो बॉटल है उसमें खाली कर लेंगे।
होल हमें ज़्यादा बड़ा नहीं रखना है। अब हमें एक फ्लैट कढ़ाई लेनी है, उसमें तेल गरम करना है। अच्छा तेल गरम होना चाहिए, तब हम उसमें jalebi बनाएंगे। तेल अगर हमारा ठंडा होगा तो हमारी jalebi चपटी बनेगी और वो चाशनी में अच्छे से सोक नहीं कर पाएगी। Jalebi को हमें हल्के हाथ से एक चम्मच की सहायता से टर्न करते हुए हल्का ब्राउन होने तक सेकना है। Jalebi हमारी सिक गई है, अब हमने इसे निकाल लेंगे। Jalebi को हमें गर्मा गर्म चाशनी में डिप करना है और उसे 10 मिनट के लिए इसमें छोड़ देना है। स्टार्टिंग में जब चाशनी बहुत ज़्यादा रहती है तब ये अच्छे से सोक कर लेती है और जब बाद में थोड़ी सी बचती है जैसे इसमें है तो इसको हमें पलट पलट के सोक करना होगा। 10 मिनट बाद जब ये चाशनी सोख ले तब हमें इसे एक चलनी में रखना होगा ताकि जो एक्स्ट्रा चाशनी है वो अच्छे से टपक जाए 2 मिनट के लिए। अब हमें इस पे बारीक कटे हुए पिस्ता और बादाम लगाने हैं। ये देखिए, crispy jalebi बनके तैयार है। ये बाहर से क्रिस्पी है और अंदर से एकदम जूसी बनी है। ट्राई करिए इस रेसिपी को और कमेंट्स में बताएं आपको कैसी लगी। Thanks for watching.